Hello and welcome to TRIPLE S classes, hope you all are doing great. आज का जो हमारा एमसीक्यू सेशन है ये है Vital Statistics। Vital Statistics को लेके हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी। ये एक वास्ट टॉपिक है जिसमें हमने चाहे वो डेथ रेट हो, बर्थ रेट हो, उनके डिफरेंट वेरिएंट्स हो, ग्रॉस रिप्रोडक्टिव रेट हो, नेट रिप्रोडक्टिव रेट हो, ये सभी चीज़ें हमने इसमें जो है आप लोगों को अच्छी तरह से पढ़ाई हैं। बहुत खोल के हमने हर एक चीज़ को यहाँ से यहाँ पे अच्छी तरह से पढ़ा है, उसके उसके ऊपर हमने न्यूमेरिकल्स किए हैं। वो सभी चीज़ें ऑलरेडी क्लियर है, but it's not possible for us to include each and everything in MCQ session. MCQ session का मतलब यही होता है कि आप लोगों की याद दहानी हो जाए इस टॉपिक के रिलेटेड कि क्या क्या चीज़ें हमने पढ़ी थी, किस तरह से हमने वो चीज़ें सीखी थी, और आप उसका रिवीजन भी करें। ये मकसद होता है हमारा एमसीक्यू सेशन लाने का। आज का जो एमसीक्यू सेशन होगा ये स्टैटिस्टिक्स का आखिरी एमसीक्यू सेशन होगा, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है एग्जाम से पहले हम आपको इस तरह से जो है सरे राह छोड़ देंगे। जब तक एग्जाम की अनाउंसमेंट नहीं होती है तब भी तब तक हम आपके लिए कुछ एमसीक्यू कुछ एमसीक्यू सेशंस या कुछ और lectures लेके आ जाएंगे ताकि आप जुड़े रहें इन, इस सब्जेक्ट के साथ, आपके रिवीजन साथ साथ हो जाएँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। और एक बात मैं एक यहाँ पे कहना चाहता हूँ, इसमें कुछ चीज़ें हैं जहाँ पे हमने मैंने आपको कुछ ट्रिक्स बताई थी। उसके लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते थे कि सर आपने वो ट्रिक्स बताई थी किस तरह से हम हमारे पास अगर कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस हो तो कैसे हम उन कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस को सॉल्व करेंगे। उसके लिए मैंने आप, ऑलरेडी आप लोगों को लेक्चर दिया है। बहुत कम बच्चों को वो लेक्चर मिला है शायद वो क्योंकि वो प्ले लिस्ट में नहीं है, इसलिए उसके लिंक और हमारे पास जो सेक्स रेशो के रिलेटेड जो पिछली बार पीए में क्वेश्चंस आए थे उसको किस तरह से शॉर्टकट ट्रिक से सॉल्व करना है उसके रिलेटेड भी मैंने लेक्चर नंबर 40 जो हमारा आखिरी लेक्चर था स्टैटिस्टिक्स का उसमें मैंने कुछ चीज़ों का जिक्र किया है। दोनों lectures, एक तो वो ट्रिक जो मैंने बताई थी, उसके बाद लेक्चर नंबर 40 में जो हमने उस ट्रिक का, को इम्प्लीमेंट किया था, वो दोनों lectures की डिस्क्रिप्शन आपको इसी लेक्चर के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो आप उन lectures को भी देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का एमसीक्यू सेशन। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। Question number 1 is the study and measurement of the facts related to health and growth of community is called. वो स्टडी जिसमें हम मेजर करते हैं फैक्ट्स किसके रिलेटेड, हेल्थ के रिलेटेड या ग्रोथ ऑफ कम्युनिटी के रिलेटेड, उसे हम क्या कहते हैं। Option A is demography, option B is morbidity, option C is vital statistics, option D is prevalence. क्या कहते हैं ऐसी स्टडी को? बिल्कुल आप लोगों को पता है, आप लोगों ने पढ़ा है इस बारे में। एक सिंपल सा पहला ही जो डेफिनेशन मैंने दिया था Vital Statistics का, कि Vital Statistics में हम कुछ फैक्ट्स हेल्थ और ग्रोथ ऑफ कम्युनिटी के रिलेटेड कुछ फैक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं, जहाँ पे हम मॉर्टेलिटी जो है नेटलिटी के बारे में पढ़ते हैं और भी बहुत सारे मैरिज एंड इमिग्रेशन के बारे में पढ़ते हैं, उससे हम कहते हैं Vital Statistics guys. Question number 1। Question number 2 है हमारे पास, natural increase in population is equal to. अगर हमने नेचुरल इंक्रीज देखना होगा पॉपुलेशन में तो कैसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं वो।
Option A is total number of births in the region, option B is crude birth rate minus crude death rate, option C is crude birth rate plus crude death rate, option D is none of the above. कैसे हम नेचुरल इंक्रीज, अगर हमने देखना है कि आप हमसे कहा जाता है कि नेचुरल इंक्रीज इस रीजन के पॉपुलेशन में कितना हुआ, तो हमारे पास एक सिंपल सा फॉर्मूला है। कौन सा है वो फॉर्मूला? I hope आपने, आपको पता होगा क्योंकि हमने ऑलरेडी पढ़ा है। जो जो टर्म्स इसमें पॉसिबल होती हैं, जो एग्जामिनर पूछ सकते हैं, उन सभी टर्म्स को मैंने डिस्कस किया है। अगर आप अपने नोट्स को देखेंगे वहाँ पे आपको ये सभी टर्म्स मिल जाएंगे। तो नेचुरल इंक्रीज के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, natural increase is equal to crude birth rate minus crude death rate, ठीक है। और इसका जो डिफरेंस होता है वही हमारे पास रहता है नेचुरल इंक्रीज, ठीक है। So the correct answer for the question number second is option B. I hope कि आपने भी यही ऑप्शन सेलेक्ट किया होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। <clears throat> What is replacement rate? Replacement rate जो है ये क्या होता है? Option A rate required to replace the mothers, option B is rate required to replace the fathers, option B, option C is rate required to replace both the parents, option D is none of the above. Replacement rate किस रेट को कहते हैं? किस रेट से बर्थ्स होने चाहिए तो जिससे रिप्लेस हो जाएंगे? क्या मदर्स रिप्लेस होने चाहिए रिप्लेसमेंट रेट से, फादर्स रिप्लेस होने चाहिए या पेरेंट, बोथ पेरेंट्स रिप्लेस होने चाहिए? यानी कि अगर एक पेरेंट और ये एक फादर और एक मदर की डेथ हो जाती है, उसके बाद जो उनके बच्चे होंगे उनके पास एक बेटा और एक बेटी होनी चाहिए ताकि वो रिप्लेस करें अपने मदर और अपने फादर को, ठीक है। उससे हम कहते हैं replacement rate. So the correct answer for this option is, ये ऑलरेडी हमने टर्म आपको पढ़ाई थी। So the correct answer for question number third is option C, rate required to replace both the parents. दोनों पेरेंट्स को रिप्लेस करने का जो रेट है उसे हम रिप्लेसमेंट रेट कहते हैं, <clears throat> ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पे हम जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, immigration is of highly trained skilled people from country is. अगर एक कंट्री से जो है पढ़े लिखे और ट्रेंड प्रोफेशनल स्किल्ड प्रोफेशनल्स निकल जाते हैं उससे हम क्या कहते हैं? Option A is immigration rate, option B is brain drain, option C is mobility rate, option D is none of the above. क्या कहते हैं उस रेट को जिस रेट से किसी कंट्री से स्किल्ड हाई ट्रेंड जो हाई क्वालिफाइड प्रोफेशनल्स हैं अगर निकल जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं? ये एक बहुत अच्छी टर्म है। जब हम नेशनल मूवमेंट्स पढ़ते थे, तो इंडियन नेशनल मूवमेंट्स, उसमें हमने इस चीज़ का भी जिक्र हुआ था। हिस्ट्री में हमने ये ऑलरेडी पढ़ा होगा कि हम उसको क्या कहते हैं, ऐसी टर्म को जब स्किल्ड प्रोफेशनल्स को निकाला जाता है किसी कंट्री से उसे हम कहते हैं, remember the term. So the correct answer for this is option B, brain drain कहते हैं उसको। ये ऑलरेडी आप लोगों को टर्म पढ़ाई हुई है मैंने। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास, neonatal mortality rate is. Neonatal mortality rate क्या होता है?
Option A is number of infant deaths in a year divided by number of live births in a year multiplied by thousand. अगर आपने नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट निकालना है तो किस तरह से निकालते हैं? Option B is death deaths under one month divided by number of live births multiplied by thousand. Option C is deaths between one to eleven months divided by number of live births multiplied by thousand. Option D is none of the above. तो कैसे हम कैलकुलेट करते हैं नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट? ठीक है, आप लोगों को मैंने बताया number of infant deaths in a year divided by number of live births in a year multiplied by thousand, ये होते हैं हमारे पास इन्फेंट डेथ रेट, ये आप लोगों को पता है। Deaths between one to eleven months divided by number of live births, इससे हम कहते हैं post natal mortality rate, post natal mortality rate. ठीक है, मोर्टेलिटी रेट ये हमारे पास हुआ इन्फेंट डेथ रेट। और हमारे पास अगर ये होता है death under one month divided by number of live births, एक मंथ के अंदर अंदर कितने बच्चों की डेथ होती है और टोटल लाइव बर्थ्स कितने होते हैं, मल्टीप्लाई करेंगे उसको थाउजेंड से, तो हमारे पास आ जाता है नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट। तीनों टर्म्स आप याद रखें, ये है infant death rate, this is post natal death rate या पोस्ट नेटल मोर्टेलिटी रेट, और ये आपके पास ऑप्शन बी जो है इससे हम कहते हैं नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट। ये सभी टर्म्स आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ी हुई है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास, इन ए रीजन, एक रीजन में number of males is nine thousand, number of females is eleven thousand and the number of births are two fifty. Crude birth rate of the region is. हमने क्रूड क्रूड बर्थ रेट यहाँ पे कैलकुलेट करनी है। हमारे पास फीमेल्स मेल्स दिए गए हैं, number of crude birth rate की मैंने आपको फॉर्मूला बताई हुई है। ठीक है, तो किस तरह से हम क्रूड बर्थ रेट यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। Option A is twelve point five, option B is eleven point three, option C is thirteen point five, option D is eight point two five. चलिए जल्दी से आप कैलकुलेट कर लीजिए यहाँ पे क्रूड बर्थ रेट किस तरह से क्रूड बर्थ रेट हम कैलकुलेट करते हैं। क्रूड मतलब इसमें हम कोई भी जो है स्पेसिफिकेशन अप्लाई नहीं करते हैं, बिल्कुल क्रूड होता है, इट्स नॉट द एग्जैक्ट. इसमें बहुत अंतर होता है जो हमारे पास एग्जैक्ट होता है और क्रूड जो हमारे पास रहता है। ठीक है, तो इसमें बहुत फ़र्क रहता है। तो किस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं आप लोगों को फार्मूला पता है, I am sure कि अभी तक आपने कैलकुलेट भी किया होगा। तो हमारे पास है नंबर ऑफ बर्थ्स फार्मूला है हमारे पास क्रूड बर्थ रेट निकालने का, C B R number of births divided by number of females plus number of males, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई थाउजेंड। इससे इस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं क्रूड बर्थ रेट। अगर हम देखेंगे इसमें अपने वैल्यूज़ हम डाल देंगे तो हमारे पास हो गया two fifty divided by eleven hundred plus nine hundred, eleven thousand plus nine thousand, ठीक है, plus nine thousand multiplied by वन थाउज़ेंड, ठीक है। तो ये अगर आप देखेंगे ये आपके पास यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड बन जाता है नीचे, ये तीन ज़ीरो और ये तीन ज़ीरो गए, ठीक है, ये ज़ीरो और ये ज़ीरो गया, टू वन हज़ार टू, टू ट्वेल्व, ट्वेल्व हज़ार ट्वेंटी फोर, ठीक है, एक बचा यहाँ पे, तो ये हमारे पास टेन बना, टू टू फाइव हज़ार टेन, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव आपके पास आ जाता है correct answer. I am sure कि आप लोगों को भी ट्वेल्व पॉइंट फाइव ही आंसर निकला होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास specific death rate is equal to. अगर आपने स्पेसिफिक डेथ रेट, जहाँ पे हमने बहुत सारे वेरिएंट्स पढ़े हैं डेथ रेट के और बर्थ रेट के, तो वहाँ पे हमने स्पेसिफिक डेथ रेट भी पढ़ा था और हमने एज स्पेसिफिक बर्थ रेट भी पढ़ा था, वो सभी स्पेसिफिक चीज़ें हमने पढ़ी थी। यहाँ पे अगर आपने स्पेसिफिक डेथ रेट निकालनी होगी तो किसके बराबर होगा वो? Option A is number of deaths divided by total population multiplied by thousand, option B is number of deaths divided by total population in a specific class multiplied by thousand, option C is number of deaths in a specific class divided by total population in a specific class multiplied by thousand, option D is none of the above. क्या होता है स्पेसिफिक डेथ रेट, किस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं स्पेसिफिक डेथ रेट, उसके लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला है, आप लोगों को बिल्कुल पता होगा क्योंकि हमने ये चीज़ें पढ़ी हुई है अच्छी तरह से, आप लोगों को ये पता है, इसके फॉर्मूलाज दिए गए हैं, मैंने एनसर्कल भी किया था इसे फॉर्मूलाज को। तो हमारे पास जो करेक्ट फॉर्मूला है स्पेसिफिक डेथ रेट का, जब भी आपके पास स्पेसिफिक वर्ड आ जाए तो उसमें हमारे पास स्पेसिफिक क्लास भी होता है और उसमें हमारे पास जो है नंबर ऑफ डेथ्स भी हम देखते हैं स्पेसिफिक क्लास में ही, ठीक है। हमारे पास बहुत सारे क्लासेस देते दिए गए होते हैं, जिस क्लास का हमने निकालना होता है स्पेसिफिक डेथ रेट उसी क्लास को हम कंसिडर करते हैं। उस क्लास में टोटल पॉपुलेशन कितनी है, उसी क्लास में टोटल नंबर ऑफ डेथ्स कितने होते हैं, ठीक है। मल्टीप्लाई करते हैं उसको थाउजेंड से, ये हमें मिलता है स्पेसिफिक डेथ रेट। इस पर हमने न्यूमेरिकल्स भी की हुई है already. So the correct answer for question number seven is option C, ठीक है। सात क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास, if gross reproductive rate is less than one, अगर gross reproductive rate G R R less than one होता है तो उसमें उस केस में क्या होता है? Option A population will increase in spite of low birth rate, option B population will decrease in spite of low birth, no यहाँ पे बर्थ रेट नहीं है, लो मॉर्टेलिटी रेट है, ठीक है, लो मॉर्टेलिटी रेट, यहाँ पे टाइपिंग एरर हुआ है, low mortality rate, population will decrease in spite of low mortality rate. Option C is population will remain stagnant, option D is none of the above. तो क्या होता है जब हमारे पास G R R less than one होता है, उस केस में पॉपुलेशन के साथ क्या होता है? क्या पॉपुलेशन इंक्रीज होती है बर्थ रेट कम होने के बावजूद भी? क्या पॉपुलेशन डिक्रीज होती है मॉर्टेलिटी रेट लो होने के बावजूद भी? ठीक है, option C is population stagnant रहती है, option D is none of the above. मैंने आपको बताया था कि क्या क्या फ़र्क पड़ती है अगर G R R less than one होता है, ग्रॉस रिप्रोडक्टिव रेट अगर लेस देन वन होता है तो उस केस में क्या होता है हमारे पास। करेक्ट आंसर आप लोगों को पता है, I am sure आपने अभी तक इसको टिक किया होगा। So the correct answer is option B. आपको क्लू भी मिला इसमें, यहाँ पे मैंने गलती निकाल दी इसमें, Population will decrease in spite of low mortality rate. ठीक है, अगर मोर्टेलिटी रेट कम भी हो तब भी पॉपुलेशन कम हो जाती है in case G R R is less than one. Question number nine पे चले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे पास total fertility rate of India as per census 2011 is. 2011 के सेंसस के मुताबिक टोटल फर्टिलिटी रेट इंडिया की क्या थी? Option A is 1.6, option B is 2.4, option C is 2.2, option D is 3.2। 2011 की टोटल फर्टिलिटी रेट क्या थी एज पर CENSUS 2011? ठीक है, so the correct option for question number nine is 2.4। Option B is the correct answer for this. Question number ten है हमारे पास, morbidity morbidity is the increase in the rate of. Morbidity क्या होता है, किसके रेट में इंक्रीज होना? Option A is births, option B is deaths, option C is sickness, option D is none of the above. क्या होता है मॉर्बिडिटी? मैंने आपको बताया था मॉर्बिडिटी क्या होता है, मॉर्टेलिटी क्या होता है, नेटलिटी क्या होता है, वो सभी चीज़ें हम सभी टर्म्स हमने सीखे हैं। तो मॉर्बिडिटी भी मैंने आपको बताया था, morbidity is increase in the rate of, remember the term sickness. So the correct answer for this is option C, sickness होता है। मॉर्बिडिटी इन सिकनेस में कितनी इंक्रीज होता है, फॉर एग्जांपल कोविड नाइन्टीन अगर हमने देखा उसके रेट में कितना इंक्रीज होता है तो उसे हम कहते हैं मॉर्बिडिटी। ठीक है, तो ये थे कुछ MCQs आपके स्टैटिस्टिक्स के रिलेटेड। ठीक है, ये हमारा Vital Statistics था। इसके साथ ही हमारा जो है एमसीक्यू सेशंस कंप्लीट होते हैं स्टैटिस्टिक्स के लिए। और एक बात मैं बताना चाहूँगा कि महाराष्ट्र से बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे lectures को फॉलो कर रहे हैं स्टैटिस्टिक्स में, उनके मैसेजेस भी मुझे आते हैं, उनके टेक्स्ट मैसेज कॉल्स भी आते हैं। वहाँ पे स्टैटिस्टिकल सुपरवाइज़र के लिए वो पोस्ट के लिए जो प्रिपेयर कर रहे हैं उसके लिए उनको कुछ टॉपिक्स हैं जो मैंने पीए के लिए पढ़ाया था, सैम्पलिंग वगैरह, वो आपके इस पीए के सॉरी एफए के इस सिलेबस में हमारे पास मौजूद नहीं है वो चीज़ें, वो मैंने पीए के लिए पढ़ाया था सैम्पलिंग टेक्निक्स वगैरह। उसके लिए मैं कोशिश करूँगा कि उसके लिए भी एक लेक्चर आप लोगों के लिए अपलोड करूँ जहाँ मैं आपको सैम्पलिंग वगैरह के बारे में बता दूँ। और प्लीज़ मेक श्योर मुझे ये बता दें आप कि आपका एग्ज़ाम कब है स्टैटिस्टिकल सुपरवाइजर्स का। बहुत सारे स्टूडेंट्स के मुझे टेक्स्ट आते हैं कि सर, सर हम आपके lectures को फॉलो करते हैं यूट्यूब पे और हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत है, कुछ टॉपिक्स जो हैं हट के हैं सिलेबस से, उसके बारे में हम बताएं। तो उन स्टूडेंट्स से भी ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि वो मुझे बता दें प्लीज़ कौन कौन सा टॉपिक उनका रह रहा है, इंशाल्लाह हम उसको भी कवर करने की कोशिश करते हैं। बाकी जो हमारे स्टूडेंट्स JKSSB FA के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमने बहुत कोशिश की है कि हर एंगल से आपको ट्रेन कर सके ताकि आप एग्ज़ाम के लिए पूरी तरह से तैयार हो जाएं। इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि आप लोग कामयाब हो जाएं। हमारी दुआएं आप लोगों के साथ हैं, आप भी हमारे लिए हमारे हक़ में दुआएं कीजिए ताकि हम भी आप लोगों के साथ आप लोगों के साथ खड़े रहें जब तक आपके एग्ज़ाम्स आते हैं। और हाँ, बाकी जो चीज़ें रहते हैं हम कोशिश करते हैं अगर कोई और सब्जेक्ट में आपको प्रॉब्लम है उसको भी हम कवर करने की कोशिश करेंगे। बस टाइम की थोड़ी सी मोहलत मिल जाए, हम बहुत कुछ करने की कोशिश में हैं। तो आप लोगों की दुआएं साथ हैं, इंशाल्लाह बहुत कुछ होने के चांसेस हो है भी हमारे हमारे सामने, ठीक है। चलिए इजाज़त लेते हैं आप लोगों से, अपना ख्याल रखें, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें। Take care, bye.